ये javasa-durlabha ka poudha है। देखो उनका कांटा कितना मजबूत है, उसका पात्रा कैसा है। देखो बबूल के समान उनका कांटा है, बहुत मजबूत कांटा आता है उनका। वो पौधा देख लो आप, पहचान लो। रसायन के लिए पौधा बहुत काम का है,
कोई मजबूत
सभी प्रांतों में होता ही है।
डगलिया डगलिया या डगलिया पाटा नहीं
देख लो ये पौधा अच्छी तरह, उसका पात्रा देखो, उसका कांटा देखो, उसकी डसा का पौधा सभी प्रांतों में होता ही है। रसायन के लिए गंधक को कायम करने में और गंधक को मोमिया करने में उनकी भूमिका, ये javasa-durlabha ka poudha की भूमिका बहुत महत्व की है। ये javasa को javasa भी कहते हैं, गंधारी भी कहते हैं, दुरालभा भी कहते हैं, दुरालभा, और ज्वासो भी कहते हैं, ज्वासो। इतने नामों से ये पौधा जाना जाता है। गंधक को मोमिया करने के लिए उनके रस में तीन दिन तक खरल किया जाता है तो गंधक को मोमिया और कायम कर देते हैं। लेकिन गंधक को मोमिया करने के लिए, इसके रस में खरल करने के लिए पहले उनको दूसरी दो वनस्पतियों के रस में उनको खरल करना पड़ता है। उसका वीडियो मैंने पहले रखा है, गंधक मोमिया, कायम गंधक मोमिया। इसमें ये javasa का रस का तीसरा रस की तर्पण है, रस की भावना है, वो बताया है मैंने कैसे इनके रस से गंधक को कायम और मोमिया किया जाता है। ये गंधक को मोमिया और कायम करने में ये पौधा अति महत्व का है, काम का है, रसायन के लिए भी काम का है। इसलिए पौधा को भी पहचानना जरूरी में है। मैं हर पौधा को, जितना पौधा को मैं जानता हूँ, जितना पौधा रसायन के काम में आने वाला है, सभी पौधाओं की माहिती मैं लाइव वीडियो के साथ दे रहा हूँ। पौधा भी लाइव में दिखा रहा हूँ, उनका फूल, उनकी डहलिया, उनकी डाली, पौधा, ये सब अलग अलग नाम से जाना जाता है। सब मैं दे रहा हूँ, इसलिए दे रहा हूँ कि सबको वनस्पति की पहचान हो जावे। ऐसा नहीं है कि सब वनस्पतियों को जानते हुए, कोई लोग वनस्पति को कुछ नहीं जानते हैं, कोई लोग कुछ वनस्पति को जानते हैं। सभी लोग को कि सभी वनस्पति को जानना एक संभव नहीं है। इसलिए जो नहीं जानते हैं सभी वनस्पतियों को, इनके लिए भी ये वनस्पतियों को मैं लाइव दिखा रहा हूँ। इनके लिए वीडियो बहुत महत्व का होता है। वनस्पतियों को ढूंढने की कोई समस्या ही नहीं रहे। वर्तमान में क्या है, अनेक प्रकार के पुस्तकों लिखे गए हैं, तो कुछ वनस्पतियों का डबल नाम से भी लिखा गया है कि एक ही वनस्पति अलग अलग वनस्पति के नाम से जानी जाती है, जिसमें हम मानवों बहुत संदिग्ध पड़ जाते हैं कि कौन सी वनस्पति सही है। इसलिए एक ही नाम से अलग अलग वनस्पतियाँ शास्त्रों में बता दिया है लेखकों ने, जो अनगढ़ लेखकों ने लिखा है। तो इसके हिसाब से मैं कौन सी वनस्पति सही है, कौन से नाम से कौन सी वनस्पति सही है, ये मैं लाइव वीडियो से इसलिए दिखा रहा हूँ। और कोई दूसरा मेरा महत्व नहीं है कि सभी वनस्पतियों को जान सके, सही वनस्पति को जान सके और उनका सही तरीका का उपयोग कर सके। इसलिए मैं सभी जितनी मैं वनस्पतियाँ जानता हूँ, इतनी वनस्पतियों को मैं लाइव वीडियो आपको दिखाऊंगा।